गर्मी के मौसम आ चुकी है, कस्टर्ड खाना बनता है। FRUIT CUSTARD बहुत ही मस्त लगते हैं गर्मियों के दिन में खाने में। मैं देखिए एक बर्तन में आधा लीटर दूध डाल रही हूँ। Anita जस्ट ब्लॉग में आपका स्वागत है। इस दूध में तीन चम्मच चीनी ली हूँ। आप चीनी कम बेसी कर सकते हैं, पर आधा लीटर दूध के लिए तीन चम्मच चीनी परफेक्ट है। और एक कटोरी ली हूँ, उस कटोरी में मैं दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर डाल रही हूँ। कस्टर्ड पाउडर हमारे वनीला के है, आपको ये मार्केट में बहुत आसान तरीके से मिल जाएँगे, किसी किराना दुकान में आपको मिल जाएँगे। अब इस कस्टर्ड को गर्म ठंडे दूध में इसे घोल बनानी है। घोल ठंडी पानी घोल को ठंडा दूध में ही बनाइए। जब भी आप बनाते हैं तो ठंडे दूध में बनाइए, क्योंकि ये ठंडे दूध में नहीं बनाइएगा, गर्म दूध आपकी रहेंगे तो दूध आप गर्म के चलते वो आपका लम्स पड़ जाएँगे, ये गुठलियाँ पड़ जाएँगे। तो जब गुठलियाँ बन जाएँगे तो आपको ये खाने में अच्छे नहीं लगेंगे। हमारे दूध तब तक गर्म हो चुकी होगी। देखिए दूध हमारी उबाल आ चुकी है। जब दूध उबल जाए तब धीमी आंच पे इसे कर दीजिए। धीमी आंच पे करने के बाद कस्टर्ड को धीरे धीरे इसमें आप डालते रहिए। अच्छा किसी भी चम्मच या बर्त किसी के टीस्पून के सहारे आप इसको दो हिलाते रहिए, ताकि इसमें बर्तन में नीचे बैठे ना और गुठलियाँ ना पड़े। इस तरीके से धीरे धीरे चलाते रहिए। थोड़ा एक उबाल जब आ जाए तब आपका ये तैयार हो चुका है, समझिए कि। अभी देखिए इस तरीके से घोल कितनी गाढ़ा हो चुकी है। देखिए इस तरीके से हमारी गाढ़ा हो चुकी है। गाढ़ा होने के बाद मैं इसे दूसरा बर्तन में निकाल लेती हूँ। इस तरीके से आपका गाढ़ा होनी चाहिए। एक से डेढ़ घंटा मैं इसे फ्रिज में रखी हूँ।
फ्रिज में रखी हूँ।
अब इसे अच्छे तरीके से जो आपके पास फ्रूट है उस फ्रूट को काट लीजिए। आप बड़ा छोटा काट सकते हैं, जैसा पसंद है उसे काट कर आप इसे मिला दीजिए। ऐसा नहीं कि मैं जो फ्रूट डाली हूँ उसी को डालना है। आपको जो पसंद है, आपके घर जो फ्रूट है, आपको जो लेना चाहते हैं उस फ्रूट को इसमें मिला दीजिए। इस तरीके अच्छे से मिला दीजिए और ठंडा ठंडा निकालिए खाने के लिए बहुत ही अच्छे लगते हैं, बहुत यम्मी लगते हैं खाने में। इस तरीके से गर्मी के मौसम में अगर मिल जाए एक कटोरी खाने के लिए तो बहुत ही अच्छे लगेंगे। इसके अंग आइसक्रीम वगैरह भी फेल है। ये जो है बच्चे लोग के अगर बना के घर पे खिलाए उन लोग आइसक्रीम लेना भूल जाएँगे। देखिए हमारे कितनी अच्छा लग रहा है देखने में। अब मैं इसे दूसरे बर्तन में निकाल रही हूँ बच्चों लोग के खाने के लिए। अगर आपके घरों में मेहमान आए तब भी आप इसे बनाकर सर्व कर सकते हैं। उन लोग भी खुश हो जाएँगे, क्योंकि हर समय हर के घर के में नहीं मिलते भी शादी के मौसम है, कोई ना कोई मेहमान आते रहते हैं। अगर आप चाहें तो इसे बना के खिलाइए, उन लोग भी बहुत खुश हो जाएँगे। आपका घर का तारीफ़ करते कभी नहीं थकेंगे। इस तरीके से अगर आप बनाते हैं।